ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। प्रोग्राम के शुरुआत में हमने एक सवाल पूछा था कि क्या सरकार से रोजगार के आंकड़े पूछना गुनाह हो चला है। Facebook पर, Twitter पर, हमारी वेबसाइट पर जो रिएक्शन यहां पर आया है उसका जवाब जरा ले लीजिए। नौ फीसदी कहते हैं कि हां और इक्यानवे फीसदी कहते हैं कि नहीं। यकीनन ये पूछना कोई गुनाह नहीं है कि आपने कितनी नौकरी दी है और कितनी नौकरी का सर्जन आपने किया है। शीलदा बाई जी, मैम, जनता भी ये जानती है कि कम से कम ये जानकारी तो सरकार को देनी चाहिए, और जानकारी इसलिए देनी चाहिए कि जब सरकार खुद कह रही है कि उन्होंने बारह लाख नौकरियां दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा जाता है कि एक लाख सत्तर हजार sarkari naukri दी गई, तो इस आंकड़े को भी दे दीजिए, इसमें क्या दिक्कत हो रही है?
नहीं देखिए, मैंने कहा कि हमने 36 लाख रोजगार सृजन के अवसर प्रदान किए। अब मैं आपको जो काउंट की बात हो रही है, एक बार्बर की ट्रेनिंग दी जाती है, वो कौन सा रिकॉर्ड में होता है?
जी।
ब्यूटिशियन का कोर्स किया जाता है, वो कौन सा होता है? टेलरिंग की जो ट्रेनिंग दी जाती है वो सेल्फ इंडिपेंडेंट होता है, वो कौन सा है?
अरे मैम सब ठीक है, सब ठीक है, सब ठीक है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि
सेल्फ डिफेंस की जो ट्रेनिंग दी जाती है, इन अब सबको काउंट करिए ना, ये
उसमें सरकार का क्या
ये श्रम
सब सब
योगदान है?
विभाग नहीं कराता मैम, ये
रोजगार, सब रोज
ना श्रम विभाग करा रहा, ना
श्रम विभाग नहीं कराता
नहीं देखिए,
सरकार करवा रही है। सरकार का क्या योगदान है इन चीजों में?
मैम, कौन करा रहा है ये प्रदेश में?
सरकार सरकार करवा रही है ना, सरकार नहीं
सरकार कुछ नहीं कर रही।
शीलदा बाई जी, ये किसी एक विभाग के अंतर्गत तो सब चल रहा होगा, कौन सा विभाग है?
देखिए, नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, देखिए सरकार बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग दे रही है। इन, ये जो छोटे-छोटे रोजगार का तो आप कहीं मेंशन ही नहीं कर रहे, इनसे आज कितने लोगों को रोजगार मिलता है।
अरे मैम किसी विभाग के अंतर्गत तो हो रहा होगा।
अभी मैडम ने बताया था कि पुलिस विभाग की उन्होंने भर्ती की है पचपन सौ पदों को भर्ती अभी तक उनकी एग्जाम नहीं हो पा रही, पांच बार तो तारीख बढ़ा दी उनके आवेदन की, वो अभी तक एग्जाम ही नहीं हो पाई। इसके अलावा मैं पूछूंगा, मैडम ने मुझे कहा कि भर्तियां कैसे अटकती है।
जी
अभी रीढ़ शिक्षक भर्ती दो हजार सत्रह पैंतीस हजार पदों पर निकाली है। कुछ लोगों को एमए के बाद एमएड किया उन्होंने, एमए के बेस पे, और आज उनको बाहर कर दिया, वो कोर्ट में गए।
जी
कॉमर्स वालों को मौका नहीं दिया, वो कोर्ट में गए। तो भर्ती अटकाने का काम तो ये करते हैं। एक व्यापारी को कहेंगे कि आप किसान का काम करो, वो किसान का काम नहीं कर पाएगा, और किसान को कहेंगे कि व्यापारी का काम को नहीं कर पाएगा। आज बेरोजगार को पूछना चाहिए कि इस भर्ती में किस कितनी कमियां हैं, किस कारण से लोगों को बाहर किया जा रहा है। पूछने का हमने आपने युवा बोर्ड बना दिया, वो कहता है चमड़ी उधेड़ देंगे। युवा बोर्ड का मतलब क्या है? युवाओं की बात सुनता ही नहीं है। एक उनको सुनना चाहिए युवाओं की बात, युवाओं की पीड़ा समझनी चाहिए। आपने मगरा बोर्ड, कई बोर्ड बना दिया, एक बेरोजगार सहायता बोर्ड भी बनाना चाहिए जिसमें वो व्यक्ति जाने उसको बिठाना चाहिए। आप ऐसे व्यक्तियों को बैठा-, बिठा रहे हो जो नियम नहीं जानते हैं, अधूरे नियम बना रहे हैं। जिन लोगों ने दो लाख लोगों ने एमए के आधार पर बीएड के उन लोगों को बाहर कर दिया, कॉमर्स वालों को बाहर कर दिया, कई विसंगतियां जिसकी वजह से भर्ती अटकती है। और आप सुनते नहीं हो, फिर कहते हो भर्ती कोर्ट में अटक गई। तो भर्ती अटकाने का काम भी सिस्टम में बैठे मंत्री, अधिकारी और ये करते हैं, और फ्लो भी ये करते हैं। तो कहीं ना कहीं सिस्टम को सुधारना होगा, तब रोजगार दे पाओगे आप।
ठीक है, लेकिन मेरा सवाल यह है ही नहीं कि कितनी भर्ती अटक गई। मेरा सवाल यह है कि आरटीआई के जरिए अगर पूछ लिया जाए कि आपने किस विभाग के अंदर कितनी नौकरियां दी हैं, तो बताने में दिक्कत क्या है? शीलदा बाई जी, आज मैं आपसे फिर पूछ रहा हूं मैम, कोई तो विभाग होगा राजस्थान में जो ये जानकारी जुटाता होगा कि कितनों को रोजगार सृजन किया गया, कितनों को नौकरियां दी गई, ये कौन सा विभाग है मैम?
देखिए, जो अभी इन्होंने बताया, आप भी जो बता रहे थे कि जो आंकड़े जो उसमें दिए हैं, लेकिन मैं आपको बार बार यही बात कह रही हूँ कि हमारे जो एजेंडे में था कि हम रोज पंद्रह लाख रोजगार के सृजन अवसर करेंगे।
जी। मैम, ये सवाल इसलिए आपसे पूछ रहा हूं कि कोई जो, कोई आंकड़ा जुटाता तो होगा, ये 36 लाख का आंकड़ा किसी ने तो जुटाया होगा कि कौन बार बार बन गया, कौन क्या बन गया, कौन क्या बन गया, ये किसी ने तो जुटाया होगा।
मैं, मैं आपको बिल्कुल सर, बिल देखिए बिल्कुल सरकार के पास है ये, हमारे पास आंकड़े हैं सरकार के पास के,
सरकार के पास किसने दिए मैम, जरा बताइए? कोई एक विभाग है या सब अपने अपने चल रहे हैं अलग? तो भी कहीं आकर जुटता होगा आंकड़ा।
नहीं देखिए हर हर देखिए हर डिपार्टमेंट के अपने अपने जिसमें भर्ती हुई है वो हर डिपार्टमेंट के पास में अपने अपने जितने लोगों को रोजगार सृजन किया है वो उन सब के आंकड़े उनके पास में है।
जी।
और जो रीजन आपने बताया कि जो महंगाई है जो जो दिया है,
आप ये कह रहे हैं कि श्रम विभाग के पास जो आंकड़े हैं, मैम आप ये कह रहे हैं कि श्रम विभाग के पास जो आंकड़े हैं बाकी विभागों के नहीं है कि कहां कहां नौकरियां हुई, आप ये कह रहे हैं।
देख नहीं मैं कुछ मैं ये नहीं कह रही, मैं कह रही जितने जो आंकड़े जो दिए हैं वो हो सकते हैं ये बिल्कुल सरकार की तरफ से ये आए हों, लेकिन जो मैं आंकड़े जो आपको बता रही हूँ जो छूट गए, जो व्यक्तिगत रूप से हैं, जो सृजना जो सिर्फ बीजेपी की सरकार की वजह
सरकार से छूट गए,
व्यक्तिगत रूप से
से
सर, सरकार से छूट गए,
कौन से आंकड़े होते हैं शैलजा भाई जी?
रोजगार सृजन के जो अवसर उनके मिले हैं वो उसे
ठीक है मैम, छोड़ दीजिए,
सरकार से छूट गए।
है।
छोड़ दीजिए। मैं मैं बाकायदा श्रम विभाग के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैं आपको दिखाता हूं। ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं यहां पर दिखाना चाहता हूं जो श्रम विभाग के अंदर हैं बाकायदा। ये ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा कि श्रम विभाग ने जो चार साल पूरे हुए हैं दरअसल उसमें किस तरीके से आंकड़े यहां पर दिखाए गए हैं। लेकिन श्याम जी, अगर एक लाइन में सरकार से पूछा जाए कि आपने कितने कितने रोजगार किस विभाग के अंदर दे दिए, तो सर जरा बताइए इसमें बताने में क्या दिक्कत? अगर कोई और आरटीआई लगाएगा तब भी मान लिया जाए कि ये कभी सामने नहीं आएगा कि सरकार ने कितनों को रोक, रोजगार दे दिया, कब कब दिया, किस किस विभाग में दिया, ये जानना संभव हो गया राजस्थान में?
देखिए विजेंद्र जी, बार बार क्योंकि तथ्यात्मक तरीके से जानकारी नहीं दे पाना सरकार की मजबूरी है कि क्योंकि वो देंगे तो बड़ा पड़ेगा कि सत्तर हज़ार भर्तियाँ तो अटकी पड़ी हैं, उसका कारण भी नहीं मिलते थे। लेकिन आपने रोजगार एक्चुअल में कितना दिया तो वहाँ आंकड़ा बहुत कम आता है, पचास साठ हज़ार से आंकड़ा ज़्यादा बढ़ता ही नहीं है।
जी।
तो ऐसी और बाकी रोजगार सृजन की बार बार बात कर रहे हैं, ये इनका सरकारी डॉक्यूमेंट्स ही है और इसमें खुद
जी।
फ़ोटो दिखाई मैडम की,
में बाकायदा बताया गया है। और उसके बाद अगर ये कह रहे हैं कि हमने ज़्यादा दे दिया तो अब ये कहाँ से लाए, ये रहा, ये देखिएगा यहाँ पे साफ रुक दे रहे हैं। अब उसके बाद भी अगर ये देख लीजिए, ये रहा
ठीक है, मैं अपने दर्शकों को यहां पर पढ़कर सुनाता हूं। इसमें बाकायदा यहां पर लिखा गया है कि सरकार ने विभिन्न प्रशिक्षण योजनाओं के जरिए दो लाख आठ हजार युवाओं को प्रशिक्षण, तेरह लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार एवं स्वरोजगार स्वरोजगार किए अवसर प्रदान किए अवसर प्रदान किए हैं।
दिए नहीं है।
इसमें सरकारी क्षेत्र में एक लाख पचास हजार युवाओं को sarkari naukri और गैर सरकारी क्षेत्र में लगभग ग्यारह लाख पचास हजार से ज्यादा युवाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए गए हैं। इस लाइन को जरा गौर से समझिएगा। जो एक कहा जाता है कि नौकरियां दी गई हैं, वो दरअसल अवसर उपलब्ध कराए गए और सरकारी आंकड़ा महज एक लाख सत्तर हजार युवाओं को रोजगार का है। और यह बाकायदा चार साल
चार साल की सूची
बेमिसाल।
बेमिसाल के जरिए जो किताब लॉन्च की गई थी उसके अंदर यह लिखा गया है। अब शीलदा बाई जी जरा बताइए, एक लाख पचास हजार का आंकड़ा देने में भी क्या दिक्कत है? अगर आरटीआई के जरिए पूछ लिया जाए तो, ये तो लिखित में दे रहे हैं आप।
देखिए, सरकार ने जो लेटर दिया उसमें रीजन बता दिया है कि किस वजह से वो नहीं बताया।
वो आतंकवादी गतिविधियों की जानकारी ली जाए, सुरक्षा व्यवस्था की वो है, आप इसमें कौन सा
और आज नहीं, आतंक नहीं नहीं, सरकार के अपने नियम है, कौन से कायदे क्या है
अरे
है,
उसके तहत उन्होंने मना किया कि वो कराए।
मैंने भर्तियों से संबंधित ही जानकारी मांगी थी, कोई आईबी से संबंधित नहीं थी कि वो सर, मतलब सरकार
नहीं, सरकार ने अपना जवाब दे दिया ना,
सरकार ने नौकरी देने की बजाय
सरकार
सरकार ने अपना जवाब दे
इसमें कोई
ने क्या जवाब दिया
दिया।
संकट आने वाला नहीं था, इस
है? जो मैं चाहता
नहीं सरकार ने
सूचना वो
था वो तो
ठीक
छीनने
दिया
देने
अपना दे
है,
से।
नहीं है
दिया और
का काम किया है,
संकट तो ये
सरकार ने जवाब।
मैं भी बार बार
ठीक है, शाम जी
आता कि आपको
यही मैं
शुक्रिया हमारे साथ
नौजवानों के ऊपर मुकदमे
भी यही बार
जुड़ने के लिए।
चलाने का
शीलदा
बार मैं यही कह रही हूँ।
काम किया है।
बाई जी आपका भी शुक्रिया, उपेन आपका भी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, मोहन डागर जी आपका भी शुक्रिया और सुनील बिश्नोई जी आपका भी शुक्रिया। वाकई में सरकार को बताना चाहिए कि जो आंकड़ा वो पेश कर रही है आखिर उसका आधार क्या है। यह भी बताना चाहिए कि अगर शिक्षा विभाग या किसी भी विभाग के अंदर नौकरी उन्होंने दी है तो जनता के सामने बताए ना किस विभाग में कितनी नौकरी दी है। कोई तो आंकड़ा होगा, जो भी आंकड़ा है जनता के साथ साझा क्यों नहीं किया जा रहा? यह सरकार को डर है अगर यह आंकड़ा सामने आ गया तो हर आंकड़े की पोल खुल जाएगी।